हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हुए आईपीएल के बयालीसवें मैच में जो कि Kolkata Knight Riders versus Delhi Capitals के बीच में खेला गया। दोस्तों, इस मैच में Delhi Capitals ने टॉस जीतते हुए पहले गेंदबाजी का फैसला किया और Kolkata Knight Riders को बैटिंग का न्योता दिया। दोस्तों, Delhi Capitals का ये फैसला हर जगह गलत ही साबित हुआ, क्योंकि Delhi Capitals ये मैच उनसठ रनों से हार गई। ना उनकी बैटिंग अच्छी चली और ना ही उनकी ज़्यादा बॉलिंग चली। दोस्तों, केकेआर की टीम जब टॉस हारने के बावजूद पहले पिच पर बल्ले का बल्लेबाजी करने उतरी तो दोस्तों उनकी शुरुआत खराब जरूर रही, लेकिन वो एक लंबा और अच्छा स्कोर खड़ा करने में कामयाब रहे। दोस्तों, केकेआर का पहला विकेट केकेआर के कुल स्कोर 11 रन पर गिरा, जो कि शुभमन गिल के रूप में था। शुभमन गिल ने आउट होने से पहले आठ गेंदों पर नौ रन बनाए दो चौकों की मदद से और उनका विकेट नोटजे ने लिया। उसके बाद केकेआर का जो दूसरा विकेट था, केकेआर के कुल स्कोर 35 रन पर गिरा त्रिपाठी के रूप में। त्रिपाठी ने आउट होने से पहले 12 गेंदों पर 13 रन बनाए एक चौके की मदद से और इनका विकेट भी नोटजे ने ही लिया। दोस्तों दोस्तों इसके बाद केकेआर का तीसरा विकेट केकेआर के कुल स्कोर 42 रन पर गिरा कार्तिक के रूप में। कार्तिक ने आउट होने से पहले छह गेंदें खेली और तीन रन बनाए, कोई चौका और कोई छक्का नहीं, और इनका विकेट रबाड़ा ने लिया। दोस्तों, इसके बाद केकेआर के चौथे विकेट के लिए एक अच्छी पार्टनरशिप हुई जो कि नारायण और नीतीश राणा के बीच में हुई। दोस्तों, केकेआर का चौथा विकेट केकेआर के कुल स्कोर एक सौ सत्तावन रन पर गिरा, जो कि 115 रनों की पार्टनरशिप के बाद गिरा। दोस्तों, चौथा विकेट था नारायण के रूप में। नारायण ने आउट होने से पहले अर्धशतकीय और तेज वाली पारी और धुआंधार वाली पारी खेली। उन्होंने केवल 32 गेंदों पर चौसठ रन बनाए, छह चौके और चार छक्कों की मदद से। दोस्तों, इनका विकेट रबाड़ा ने लिया। इसके बाद केकेआर का पांचवा विकेट केकेआर के कुल स्कोर एक सौ चौरानवे रन पर गिरा, जो कि नीतीश राणा के रूप में था। दोस्तों, नीतीश राणा ने आज सबसे अच्छी पारी खेलते हुए केवल तिरपन गेंदों पर इक्यासी रन बनाए, तेरह चौके और एक छक्के की मदद से, और इनका विकेट स्टोइनस ने लिया। दोस्तों, ये पहली गेंद से मतलब ओपनिंग करने उतरे थे और सेकंड लास्ट गेंद पर आउट हुए। दोस्तों, उसके बाद केकेआर का छठा विकेट मॉर्गन के रूप में गिरा, जो कि केकेआर के कुल स्कोर एक सौ चौरानवे रन पर ही गिर गया। जो पांचवी विकेट थी वो उन्नीस पॉइंट पांचवें ओवर की गेंद पर आउट हुई और जो छठी विकेट थी वो 19.6 मतलब बीसवें ओवर की लास्ट गेंद पर आउट हुए। दोस्तों, जो छठी विकेट थी वो मॉर्गन के रूप में गिरी थी। मॉर्गन ने आउट होने से पहले नौ गेंदों पर सत्रह रन बनाए, जिसमें दो चौके और एक छक्का शामिल था। और केकेआर की तरफ से कमिंस बिना कोई गेंद और बिना कोई रन बनाए लास्ट तक नॉट आउट रहे। इस प्रकार केकेआर की टीम ने 20 ओवर में 6 विकेट खोते हुए एक सौ चौरानवे रन बना लिए और Delhi Capitals के सामने जीत के लिए एक सौ रनों का टारगेट रखा। दोस्तों, ये टारगेट 2020 के हिसाब से काफ़ी अच्छा माना जाता है। 200 के आसपास का जो भी टारगेट होता है, 200 से ऊपर या 200 के आसपास का, वो 2020 के हिसाब से काफ़ी अच्छा टारगेट माना जा, जाता है। दोस्तों, आज दिल्ली कैपिटल्स की बॉलिंग में कोई दम कम नहीं था। वो कहीं भी शुरुआत के तीन जो विकेट थे केकेआर की, वो दिल्ली कैपिटल्स के बॉलर्स ने हालांकि जल्दी झटक लिए, लेकिन उसके बाद कहीं भी वो अपने केकेआर के ऊपर कोई दबाव नहीं बना सके। आज दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से तुषार देशपांडे ने चार ओवर में 40 रन देकर जीरो विकेट लिए, नोटजे ने चार ओवर में 27 रन देकर दो विकेट, रबाडा ने चार ओवर में 33 रन देकर दो विकेट, अक्षर ने एक ओवर में सात रन दिए और जीरो विकेट, स्टोइनस ने चार ओवर में इकतालीस रन देकर दो विकेट, अश्विन ने तीन ओवर में 45 रन दिए और जीरो विकेट। दोस्तों, इस प्रकार केकेआर की टीम ने पहले खेलते हुए दिल्ली कैपिटल्स को एक रनों का टारगेट दिया। दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स की टीम जब एक रनों का टारगेट लेकर पिच पर उतरी तो उनका जो शुरुआत थी काफ़ी बेकार रही। उनको शुरू में ही दो झटके काफ़ी जल्दी लग गए। हालांकि तीसरी विकेट के लिए पार्टनरशिप हुई, लेकिन उसके बाद एक के बाद एक ऐसे झटके लगे कि दिल्ली कैपिटल्स संभल ही नहीं पाई और ये मैच उन्होंने आसानी से गंवा दिया। दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स का पहला विकेट दिल्ली कैपिटल्स की पहली ही गेंद पर बल्लेबाजी करते हुए गिरा, जो कि अजिंक्य रहाणे के रूप में था, मतलब जीरो रन पर। अजिंक्य रहाणे पहली गेंद पर एलबीडब्ल्यू आउट हो गए, जो कि कमिंस की गेंद थी। दोस्तों, उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का दूसरा विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर तेरह रन पर गिरा शिखर धवन के रूप में। शिखर धवन लास्ट के मैचेस में अच्छे फॉर्म में थे, सेंचुरी मार रहे थे, लेकिन इस मैच में वो ज़्यादा कमाल नहीं दिखा पाए और छः गेंदों पर छः रन बनाकर आउट हो गए। उन्होंने अपनी पारी में एक चौका लगाया और उनका विकेट भी कमिंस ने ही लिया। उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का तीसरा विकेट एक अच्छी पार्टनरशिप के बाद जरूर गिरा, लेकिन वो छिहत्तर रन पर गिरा दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर ऋषभ पंत के रूप में। ऋषभ पंत ने आउट होने से पहले 33 गेंदों पर 27 रन बनाए, दो चौके और एक छक्के की मदद से, और उनका विकेट चक्रवर्ती ने लिया। दोस्तों, उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का चौथा विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर पिचानवे रन पर गिरा सिमरन हेटमायर के रूप में। सिमरन हेटमायर ने आउट होने से पहले पांच गेंदों पर 10 रन बनाए एक छक्के की मदद से और इनका विकेट भी चक्रवर्ती ने ही लिया। दोस्तों, उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का पांचवा विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर पिचानवे रन पर गिरा कैप्टन के रूप में श्रेयस अय्यर के रूप में। श्रेयस अय्यर ने आउट होने से पहले दोस्तों अच्छा जरूर खेला, लेकिन वो अपनी टीम को जीत दिलाने में नाकामयाब रहे। उन्होंने 38 गेंदों पर सैंतालीस रन बनाए पांच चौकों की मदद से और इनका विकेट भी चक्रवर्ती ने ही लिया। दोस्तों दोस्तों इसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का छठा विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर 110 रन पर गिरा, जो कि मार्कस स्टोइनस के रूप में था।
मार्कस स्टोइनस ने आउट होने से पहले दोस्तों छह गेंदों पर छह रन बनाए बिना कोई चौके छक्के के और इनका विकेट भी चक्रवर्ती ने ही लिया दोस्तों। इसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का जो पांचवा पांचवा नहीं सॉरी दोस्तों, सातवां विकेट 112 रन पर गिरा जो कि अक्षर पटेल के रूप में था। अक्षर पटेल भी चक्रवर्ती की गेंद पर ही बोल्ड आउट हुए। उन्होंने सात गेंदों पर नौ रन बनाए एक छक्के की मदद से। दोस्तों आज चक्रवर्ती जो केकेआर के सबसे अच्छे बॉलर साबित हुए, उन्होंने चार ओवरों में पाँच विकेट झटक डाले और दिल्ली कैपिटल्स की टीम की जो कमर थी वो ही तोड़ डाली दोस्तों। दोस्तों उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का आठवां विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर 132 रन पर गिरा कगिसो रबाडा के रूप में। दोस्तों रबाडा ने आउट होने से पहले 10 गेंदों पर 9 रन बनाए एक चौके की मदद से और इनका विकेट कमिंस ने लिया। इसके बाद दिल्ली कैपिटल्स का नौवां विकेट दिल्ली कैपिटल्स के कुल स्कोर 135 रन पर गिरा तुषार देशपांडे के रूप में। तुषार देशपांडे ने आउट होने से पहले तीन गेंदों पर एक रन बनाया बिना कोई चौके और छक्के के और इनका विकेट लोकी फर्गसन ने लिया। दोस्तों इस प्रकार दिल्ली कैपिटल्स की टीम उनसठ रनों से ये मैच हार गई। दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से रविंद्र अश्विन तेरह गेंदों पर चौदह रन बनाकर लास्ट तक नोट आउट रहे। उन्होंने अपनी पारी में दो चौके लगाए और एनरिच नोटजे बिना कोई गेंद खेले बिना कोई रन बनाए दूसरी साइड नोट आउट रहे। दोस्तों इस प्रकार दिल्ली कैपिटल्स की टीम 20 ओवरों में नौ विकेट खोकर 135 रन ही बनाने में कामयाब हो रही और उन्होंने ये मैच बड़ी ही आसानी से उनसठ रनों से हार गए। दोस्तों दोस्तों आज केकेआर की जैसे बैटिंग अच्छी थी ऐसे ही उनकी बॉलिंग भी काफ़ी अच्छी रही, स्पेशली एक गेंदबाज जो कि वरुण चक्रवर्ती थे। दोस्तों आज केकेआर की तरफ से सबसे सफल गेंदबाज रहे वरुण चक्रवर्ती। उन्होंने चार ओवर में 20 रन दिए और पाँच विकेट लिए और दिल्ली कैपिटल्स की कमर ही तोड़ दी दोस्तों। और दिल्ली केकेआर की तरफ से पैट कमिंस पैट कमिंस ने चार ओवर में सत्रह रन देकर तीन विकेट लिए। प्रसिद्ध कृष्णा ने दो ओवर में उन्नीस रन देकर जीरो विकेट। कमलेश नागरकोटी ने दो ओवर में ग्यारह रन देकर जीरो विकेट। लोकी फर्गसन ने चार ओवर में तीस रन देकर एक विकेट। सुनील नारायण ने चार ओवर में सैंतीस रन दिए और जीरो विकेट। इस प्रकार कोलकाता नाइट राइडर्स ये मैच उनसठ रनों से जीत गई, जो आज का आईपीएल का बयालीसवां मैच था। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव जो भी क्रिकेट के दीवाने उनके साथ ये शेयर करें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि दिल्ली कैपिटल्स जो इस सीजन इतना अच्छा खेल रही है आज वो कहाँ कमी रह गई उनकी कि वो बैटिंग में भी अपना कमाल नहीं दिखा पाए और बॉलिंग में भी अपना कमाल नहीं दिखा पाए।
किस प्लेयर का आप जिम्मेदार मानेंगे, उस प्लेयर का नाम जरूर लिखें हमें। और जो KKR का सबसे बेस्ट प्लेयर कौन रहा आपका बल्लेबाजी और बॉलिंग में, आप हमें उसका भी नाम कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताएं दोस्तों। और इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।